इन मार्गों पर कुल 132 पुलों की श्रंखला बने की जिसमें 25 हाई फ्लड लेवल ब्रिज और 107 मैनर ब्रिज शामिल है तेरा बाईपास कई शहरों को जाम फ्री बना देंगे चार धाम क्षेत्र की नदियां और हिम गिरी का पानी सडकों की बरबादी में एहम भूमिका निभाते हैं जगह जगह रिवर प्रोटेक्शन वॉल 3889 कलवर्ट राज मार्गों की सुरक्षा का हल बनेंगे पागल नाला लांबागर जैसे 38 लैंड्सलाइट स्पोट पर स्टील जाली सॉयल नेलिंग गैवियन वॉल स्क्वार मैस वेजिटेशन जियो सिंथेटिक ट्रीट्मेंट की आधुनिक तक्नीक का उप्योग होगा देव प्रयाग जैसे 3 सिंकिंग जोन का ट्रीट्मेंट भूस खलन से सडकों को सुरक्षित करेगी चार वायडक्ट का निर्मान होगा जिसमें मरीन पॉइंट रिवर वायडक्ट तथा सोन गंगा अलकनंदा नदी के पानी से सोन गंगा की 775 मीटर लंबी माउंटेंट वायडक्ट राजमार्ग को 25 मीटर उंचा पहुचा देगी दो महत्वपून टनल भी विक्सित होंगी पांच किलोमीटर सिल्क यारा बैंड टनल 25.5 किलोमीटर अंतर को कम कर देगी और परियावरन अनुकूल बना देगी पेट्रोल और डीजल की बड़ी बचत के साथ कभी धकान से चूर करने वाली ये यात्रा अब केवल दस मिनिट की प्रदूशन मुक्त सुखदाई यात्रा बन जाएगी जगह जगह इमजेंसी ले बेज विक्सित होंगे जो परेशानी भरी यात्रा को आनंद मैं बनाएंगे चार धाम यात्रा सभी मौसम में सुगम एवं आनंद मैं बनाने के लिए अठारा रोट साइड एमिनिटीज एक सो पैतालीज बस बेज भी विक्सित होंगे नौ ट्रग बेज क्षेत्र के व्यवसाय उन्नती में एहम भूमी का निभाएंगे वर्ष दो हजार बीस तक इस प्रोजेक्ट को पूरा करने का लक्ष है भूमी अधीग्रहन और प्रभावित लोगों का पुनरवास भी इस प्रोजेक्ट का हिस्सा है प्रोजेक्ट की उपलब्धियों में शामिल है एक्सिडेंट स्पोट एवं दुरघटनाओं के आंकड़ों में उलेखनीय कमी खत्रे की सूचनावाले बोड जन सुविधा के पत दर्शक बनेंगे जो तीर्थ यात्रियों एवं परेटकों में सुरक्षित यात्रा के विश्वास को कई गुणा बढ़ाएंगे हजारों युवाओं को रोजकार चीन से सटी भारती सीमा को सुरक्षा और यात्रा के समय में 30 से 40 प्रतीशत कमी चारधाम राजमार्क विकास पर योजना उत्तराखन राज्य की आर्थिक एवं सामाजिक उन्नती तथा पहाडिक शेत्रों के विकास में मील का पत्थर साबित होगी